Hello guys, आज मैं आपको लॉकडाउन के चलते एक बहुत इजी केक बनाना सिखाती हूँ इसमें मैंने बगर क्रीम के फ्लार्ज बनाए है बगर एक के मैंने ये केक तयार किया है आईए आप मैं आपको बताती हूँ इस केक में हमें क्या-क्या समागरी चाहिए चलिए आज हम लोग अपनी केक बनाने की रेस्पी स्टार्ट करते हैं उसको बनाने के लिए हमें एक कटोरी मैंदा, आधा कटोरी चीनी, आधा कटोरी दही चाहिए और आधा कप से थोड़ा सकम रिफाइन चाहिए आईए, हम दही को मैंने एक बड़े चे बॉल में प्रांसवर करती है, उसमें हम चीनी डाल देंगे, अगर आप थोड़ा मीठा काना चाहिए तो आप चीनी बढ़ा सकते हैं उसकी बाद इसको थोड़ा ऐसे मैश कर लेते हैं और इसमें अब हम तेल डाल देंगे, यह तीनों चीजें हम मिक्स कर लेते हैं, आप चाहिए तो बटर भी डाल सकती है अब हम इसमें मयदा डालते हैं थोड़ा थोड़ा करके मैदा डाला लिए गाड़ा है तो हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे आप दूद भी डाल सकती हैं लेकिन मैंने पानी का यूज किया है फिर अब इसको पूरा मिक्स कर देंगे यह तीनों चीजे मैंने मिला ली है अब अगर आपको इसमें कोई फ्लेवर देना चाहती है तो आप दे सकती है हमारे पाइस समय वैनिना फ्लेवर है तो मैं कस्ट्रेट का मिलना फ्याइब को मैंने एक थोड़ा से लेके देड़ चम्मद लेके इसको मैंने पानी से पहले सी के रख लिया है अब वो मैं इसमें मिक्स कर दूंगी देखे यह मैंने इसमें एड़ कर दिया और उसके बाद आब आ इसको पूरा मिक्स कर दीजिए जाए देखे हमारा यह बेटन कितना अच्छे से त्यार हो गया है यह देखे आपको कुछ bestimm करना है तो आप ऐसे चम्मश अब हमारा पूरी तरीके से रेडी है इस समय मेरे पास अलेबल गरी है तो हम गरी इसमे आट करेंगे अगर आपके पास टूटी-फूटी है तो आप टूटी-फूटी भी डाल सकती है और आपके पास चौको चिप्स है तो चौको चिप्स भी डाल सकती है हमने इसमें आधा चमश मेला दिया मैदा हम इसलिए मिला रहे हैं कि यह केप में जब इसमें हम डालेंगे तो यह चिपके गा नहीं यह देखिए मैंने इसको अच्छा से वो कर दिया है अब मैं इसके अंदर यह डाल देती है अब फिर इसको पूरा मिक्स कर देंगे गाइस मैंने अपनी कडाई को गैस पे चड़ा के इसको थोड़ा सा फ्री हीट कर लेते हैं तब तक हम अपना जो मिक्सर मैंने बनाया है वो एक बाउल में हम उसको शिप करते हैं आपके पास अगर बटर पेपर नहीं है तो ग्रीज क गाइस अब हम इसको थोड़ा सा मैज़े से स्प्रिंकल कर देंगे जिससे वो चिप केगा नहीं है हमारी बेटन तेरा मेरी कड़ए भी हीट हो चुकी है अब इसमें जो मैंने एक छोटा चमश मीठा सोडा निकाला था वो इसमें हम डाल देंगे और मैंने आप बताते हैं बताया था इनो इसमें एक पैकेट इनो पूरा पर जाएगा इसमें थोड़ा सा एक चमश पानी डा जब जैसे यह मिक्स हो जाए इसको तुरंत बाउल में शिफ कर देगा देखे मैंने इसको शिफ कर दिया अब इसको हलके से ऐसे टाप करके अब इसको मैं रग दूँ यह देखे इसको पीज से चालिस मेट के लिए इसको मैं पैक कर देखे जब तक हमारा केक बन रहा है आई हम उसको उपर से डेकरट करने के लिए आपको हम फ्लास बनाना बताते हैं बहुत इजी है, आईयम बताते हैं, हमने एक प्रेप पैन, और विधाउत क्रीम के हमाज आपको फ्लाज बनाना सिकाते हैं, यह मैंने एक पैन ले लिया है, पैन में मैंने एक डो, और यह तीन, तीन चमर्श मैदा ले लिया है, अब हम इसको स्लो फ्लेम पे थोड़ा-थोड भूल लेंगे, क्योंकि मैदे का कच्छा पना चलाड है, जब यह भून जाएगा, तब हम इसमें थोड़ी सी चीनी डालेंगे, और दूद, लेकिन अभी इसको हम भूल लेते हैं, पहले, देखे हमारा, जो मैंने मैदे डाला था, वो हलका हलका सा ब्राउन हो गया है, अब हम इसमें आधा चम्मस चीनी डालेंगे, आप चाहिए तो मिल्क पॉडर भी डाल सकती है, लेकिन हम चीनी डालेंगे, चीनी बहुत थोड़ी सी पड़ेगी, उसके बाद इसको हम मैच, मिक्स कर लें ऐसे, देखे मैने इसमें चीनी को मिक्स कर लिया है, अब हमने आधा कब दूद लिया है, लेकिन एकदम से दूद नहीं डालेगा, थोड़ा थोड़ा करके दूद पड़ेगा, क्योंकि हमें इसको डो तैयार करना है, देखे हमारा ये कितना अच्छा डो तैयार हो गया है, इसमें धीमे धीमे आपने दूद डालते रहेंगे, तो ये इसी तरह का तरीके से निकाल लिया है अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा फूट कलर डालेंगे हमारे पास सूखा पॉडर में हैं तो हम सूखे पॉडर का डाल रहे हैं बहुत थोड़ा सा पड़ता है यह यह देखिए कि यह रेट और यह और यह औरेंज यह तीनों को मिक्स कर लेते हैं देखिए कितना अच्छा कलर आया है मारा पूरा यह फ्लास का डो तयार हो गया है आपके पर जो कलर हो गोड़ा ले प्रिजन टाइमे में पस यही तीन कलर हैं ग्रीन ओरेंज और येलो अब मैं इसका आपको फ्लार बनाना सिखाती है हमने एक जो डो था उसको छोटी की दो लोईों में कर लिया है बहुत अराम से बिल जाएगा आपको दिक्कत नहीं होगी यह देखिए कितना अच्छे से लोई बन रही है उसके और एक कोई सी भी बॉल लेके उसको काट दीचे ऐसे जो मैंने दो मैंने था किया था किया गया तुम से मैंने तेनों के ऐसे सरकल काट लिये और ऐसी एक किस्ट्रफ भी काट लिये जो बीच में फ्लार सटे लगाने की काम अब आएगी अब आईए हम आपको फ्लास बनाना सिखाते हैं आईए अब हम आपको फ्लास बनाना स्टार्ट करते हैं बहुत इजी है फ्लास बनाना एक एक ऐसे करते करके टीनो जो हमने सर्किल बनाए हैं ऐसे रख लेना है उसके बाद हलकी हलकी हाथों से ऐसे फोल्ड करते रहीएगा यह देखें यह देखें हमारा फ्लार्स त्यार हो गया है अब इसको हम बीच से कट कर देंगे यह देखें हमारा फ्लार्स त्यार है अब हम इसी तरह दोनों के और फ्लार्स बना लेते हैं अब हमने जो इस्ट्रिफ ली थी आई एम बताते हैं उसको कैसे लगाने या एक फ्लारस हमने लिया और फ्लारस को हल्का से आहसे टिप करते हुए ये देखिए कितना अच्छा सा फ्लारस आया अब इसी तरीके से हम सारे फ्लार्स व्लार्स कोड़ीज़े, चोटे-छोटे-चोटे-चोटे-चोटे 3 में लगा से ही लिए, इसको हम उपर साइद में और इसको नीचे में लगाएंगे वह आपको दिखाते हैं आईए देखें हमारा केक पग गया है, आईए हम उसे को चेक करने का तरीका बहुत असान है, एक ट्यूप पिर लिजे उसको बीश में ऐसे डाली है, अगर बिलकुल क्लीन निकलाती है, देखें पूरी क्लीन है हमारा केक का पगया है, अब हम गया इसको बंद कर देते हैं, आ प्लेट मोलकों करते हैं और 20 रुपया लिए डेरे मिल्क लिए है अब हम इसको एक प्लेट में निकालर लेते हैं चोखर को मे Pasak क forty देखें हमारा केग किता स्पंची बनाया हैं। आप यह देखिए कितना आई tapping की सस्पंची है। अब हम इसको में कोडिया है हमारी जॉक्ती के रहा है सब जचॉग्ट करने के लिए विसकुट का भी यूस किया है इसको खाला है। डॉकलेट करना स्टार्ट करते हैं जो मेरी चॉकलेट मेल्ट हुई थी अब हम उसको इस केक के उपर से डालते हैं देखे मैंने चॉकलेट पूरे में लगा दी है अब इसमें हम कि हाफ साइड में गरी का लख्षा लगाएंगे कि कि गरी का लख्षा मैंने लगा दिया है अब इसमें मैं फ्लार्स लगाऊंगी जो मैंने फ्लार्स बनाए है अब वो मैं फ्लार्स लगाऊंगी सारे फ्लार्स इसको लगा दिया है अब जो मैंने जेम्स ले थे वो मैं इसको डेकरेट करती हूं कि मैंने जीम्स लगा दिये इसको, देखे कितना अच्छा सा लग रहा है, अब जो मैंने दो बिसक्ट लिए थे बरवन, वो मैं इसको छोटे-छोटे टुकडे करके केस्ट करके लगाती हूं, देखे मैंने वो बिस्कुट तोड़के ऐसे उसमें पुश कर दिया है और देखे हमारा केक अब तयार हो गया है कितना स्पंची कितना क्रीमी और बगर क्रीम के मैंने ये केक बनाया आपका